अगर दुनिया के सारे ग्लेशियर पे गल जाएं तो क्या होगा नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज हम आपके साथ बहुती महत्पून और चिंदाजन एक विश्यर पर बात करने जा रहे हैं अगर दुनिया के सारे glacier पेगल जाएं तो क्या होगा? सबसे पहले आप ये समझे कि glacier क्या होते हैं दरसल glacier बर्फ के बड़े द्रवेमान हैं जो समय के साथ बर्फ और बर्फ के संचे से बनते हैं विवायू मंडल में ग्रीन हाउस गैसों की रिहाई के कारण मानोप्रेरिद ग्लोबल वर्मिंग के कारण पिगल रहे हैं जिससे प्रत्वी की सतय और महसागर गर्म हो रहे हैं इससे समुद्र का जलस्तर बढ़ता है और अन्य नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं पिगलने की वर्दमांदर अतीत की तुलना में बहुत तेज है हमें ताजे पानी का श्रोथ प्रदान करते हैं बलकि वेश्विक जलवायू को भी संतु लित रखते हैं लेकिन अगर ये सभी ग्लेशर पिगल जाएं तो इसके परिणाम बहुत इक गंभीर हो सकते हैं तो चलिए जानते हैं इसके संभावित परिणामों के बारे में अगर सारे ग्लेशर पिगल जाएं तो सबसे पहला और बड़ा प्रभाफ होगा समुद्र का जलस्तर बढ़ना वैग्यानिकों के अनुसार इससे समुद्र का जलस्तर सतर से असी मीटर तक बढ़ सकता है इसका मतलब ये है कि तक ये शहर और दूई पूरी तरह से डूप सकते हैं लाखो करोडों लोग अपने घर खो देंगे और उन्हें सुरक्षिस्तानों पर जाना पड़ेगा जलवायू परिवर्तन ग्लेशिर्स के पिघलने से जलवायू पर भी व्यापक प्रभाव पड़ेगा मौसम चक्र में बड़ा बदलाव आएगा बाड, सूखा, तुफान और अन्य प्राकरति काबदाओं की संख्या बढ़ जाएगी कृष्य उत्पादन पर भावित होगा जिससे खाने पीने की चीजों की कमी हो जाएगी और खाद्यान संकट उत्पन हो सकता है ताजे पानी की कमी ग्लेशर ताजे पानी का एक प्रमुक्ष्रोथ है इनके पिगलने से नदियों और जीलों में पानी की मात्रा कम हो जाएगी इससे पीने की पानी की कमी हो सकती है और सिचाई के लिए पानी की उपलब्दा भी प्रभावित होगी कई शेत्रों में जल संकट हुदपन हो सकता है और लोगों को पीने के पानी की कमी हो जाएगी ग्लेशेर्स के पिघलने से एक्लोजी तंतर पर भी गहरा असर पड़ेगा कई जीव जन तों और पोधी ग्लेशेर्स पर निर्भर होते हैं उनके पिघलने से उनकी आवास्यस्तलों का विनाश हो सकता है और कई प्रजातियों के अस्तित्यों पर खत्रा मन रा सकता है मानव स्वास्ते पर प्रभाव ग्लेशर्स के पिघलने से मानव स्वास्ते पर भी असर पड़ेगा जलवाईू परिवर्तन के कारण नई नई बिमारिया फैल सकती है गर्मी के कारण मलेरिया, डेंगो और अन्य वेक्टर जनित बिमारियों का प्रकॉब बढ़ सकता है तो दोस्तों ये थे कुछ गंभीर परिनाम जो ग्लेशर्स के पिघलने से हो सकते हैं हमें अपने प्रियावर्ण की सुरक्षा के लिए ठोस कदम उठाने की जरूरत है ताकि हमारी आने वाली पीडिया एक सुरक्षित और स्थिर ग्रैपर रह सकें उमीद है कि आपको ये जानकारी महतुपूर्ण लगी होगी अगर हां तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें शुक्रिया